हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से यूपी जीके की क्लास में। जैसा आपको पता है कि हम जो यूपी यूपीजीएस <clears throat> पढ़ रहे हैं यानी यूपी जनरल नॉलेज पढ़ रहे हैं, वो हमने घटना चक्र से स्टार्ट किया है। तो इसका मतलब कि जितने भी अब आपके यूपी के एग्ज़ाम हैं, चाहे वो आपका लेखपाल का हो या Head Operator का हो, radiooperator का हो, या कोई भी आपका यूपी का एग्ज़ाम जिसके अंदर आपकी यूपी जीके आती है, उसके लिए कंप्लीट वीडियो है। क्यों? क्योंकि देखिए घटना चक्र यूपी के लिए बेस्ट बुक मानी जाती है। अगर आपने तैयारी की होगी या आप तैयारी करते हैं तो आपको पता होगा कि घटना चक्र और यूपी, यूपी के लिए घटना चक्र कितना उपयोगी है। तो इसलिए हमने जितनी भी अभी तक टोटल हमने यूपी जीके कंप्लीट की है वो घटना चक्र से की है। ठीक है, तो हमने यूपी के ज़्यादातर जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स थे, चैप्टर थे, हमने कंप्लीट किए हैं। चाहे वो यूपी का कंप्लीट स्ट्रक्चर पढ़ना हो या वन्य जीव हो, नदियाँ, जनजातियाँ, इतिहास वगैरह, ये सारी चीज़ें हमने कंप्लीट कर ली हैं। तो ज़्यादा तो कुछ सिलेबस अब बचा नहीं है, लेकिन दो तीन टॉपिक बचे हैं जिसमें से एक एक दो दो क्वेश्चन वो अक्सर पूछ लेता है। तो उसी के को कंटिन्यू करते हुए आज हम स्टार्ट करेंगे यूपी के मुख्यमंत्री, राज्यपाल, स्पीकर्स, विधानसभा, विधानमंडल जो ये होते हैं इनके बारे में। यानी कि एक आप आज हम जो बात करेंगे वो एक पॉलिटिकल चैप्टर है। अगर आप इसमें पढ़ते होंगे, आपने अभी तक पढ़ा होगा तो आपको पता चल गया होगा, प्रशासनिक ढांचा पढ़ेंगे हम एक तरीके से यूपी का, कि सबसे पहले सीएम कौन था, मौजूदा सीएम कौन है, सबसे पहली महिला सीएम कौन सी थी। उसके बाद हम गवर्नर के बारे में पढ़ेंगे कि कौन सा स्टेट, सॉरी, जब अपना भारत आज़ाद हुआ था तो उस टाइम यूपी कैसा था, या यूपी के राज्यपाल कौन थे, यूपी के मुख्यमंत्री कौन थे, यही सारी चीज़ें ये अक्सर एग्जाम में पूछ लेता है। ठीक है, तो आज हम यही सब स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आप लेखपाल और Head Operator या यूपी के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और आपको यूपी जीके पढ़नी है तो आप हमारी क्लास ले सकते हैं। बाकी जितने भी क्लासेज हैं वो मैंने आपके चैनल पर डाल दी हैं, प्लेलिस्ट पर जाकर आप देख सकते हैं। घटना चक्र और यूपी जीके के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है। और Head Operator के लिए साइंस की पर्टिकुलर क्लासेस भी मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी हैं, जाकर आप देखिए, अच्छी लगे तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आज हम जो बात करेंगे पॉलिटिकल स्टेटस की बात करेंगे। पॉलिटिकल स्टेटस मतलब जो जितना भी यूपी के बारे में हम एक तरीके से राजनीतिक या प्रशासनिक ढांचा पढ़ेंगे। ठीक है, तो जैसे स्पीकर के बारे में पढ़ेंगे हम, विधान परिषद, विधानसभा और आपका सीएम, गवर्नर, यही सारी चीज़ें का हम आज कंप्लीट करेंगे। ज़्यादा लंबा टॉपिक नहीं है, फैक्चुअल चीज़ें पूछता है और किस तरीके से पूछता है आपको सारा रटने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको बताता चलूँगा आपको क्या चीज़ पता होनी चाहिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम विधान परिषद और विधानसभा के बारे में जान लेते हैं। जो चीज़ें आप एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लेके चलेंगे, मैं आपको पूरा डिटेल में देखिए बता भी दूं तो वो आपके बिल्कुल किसी काम का नहीं है। क्यों? क्योंकि आपसे फैक्चुअल चीज़ें पूछेगा। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आने हैं लेखपाल में और Head Operator या किसी भी यूपी के एग्ज़ाम में। हद से ज़्यादा आपका जी यूपी से रिलेटेड जो क्वेश्चन होते हैं वो आपके दस से लेकर अट्ठारह क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं। तो उसके अंदर आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता है, वो आपसे सारा जितना भी होता है फैक्ट्स पूछता है। तो उसी के अकॉर्डिंग हम विधानसभा, विधान परिषद जितना भी आज का है वो कंप्लीट करेंगे। देखिए, विधानसभा और विधान परिषद आप लोगों को पता होगा क्या होता है। ये आप डायरेक्टली चुनते हैं विधानसभा, जो आप विधायक चुनते हैं, और ये विधान परिषद आपके इनडायरेक्ट इलेक्शन होते हैं जो आपके विधान परिषद में सदस्य चुने जाते हैं। तो देखिए, विधान परिषद में जो सदस्य की संख्या होती है उत्तर प्रदेश की सौ है। पता होना चाहिए आपको, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि उत्तर प्रदेश में विधान परिषद की कुल कितने सदस्य हैं या उनकी संख्या कितनी होती है, तो हंड्रेड होती है। और विधान परिषद विधानसभा के लिए जो भी हाल ही में इलेक्शन हुए थे, जिसमें योगी आदित्यनाथ जी को फिर से यूपी की कमान संभाली, तो वो होते हैं आपके चार सौ तीन। ठीक है, और देखिए ये आपको पता है कि अट्ठारह से उससे अधिक आप इसके इलेक्शन के लिए खड़े हो सकते हैं और इलेक्शन के लिए वोट भी आप अट्ठारह के प्लस दे सकते हैं। ठीक है, यानी कि अगर आपको अपने एमएलए साहब चुनने हैं, यानी विधायक विधायक का चुनाव करना है, तो आपकी उम्र अट्ठारह वर्ष से ज़्यादा होनी चाहिए वोट डालने के लिए। ठीक है, चलिए, इनका कार्यकाल आपका विधानसभा का कार्यकाल पाँच साल का होता है और जो इनके सदस्य होते हैं विधानसभा विधान परिषद के, उनका कार्यकाल आपका छः साल का होता है। सेम ये उसी तरीके से है जैसा आपका सेंट्रल लेवल पे चलता है, लोकसभा और राज्यसभा। ठीक है, उनका भी आपको लोकसभा के पाँच ईयर होता है और राज्यसभा का छः होता है।
ये देखिए एक छोटे छोटे पॉइंट आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है, कि हर दो वर्ष में आपके एक तिहाई सदस्य रिटायर होते हैं, ये आपके पाँच साल में होते हैं। और देखिए इसमें ये चीज़ सर्वाधिक सीटें पूछ लिया जाता है, सबसे ज़्यादा विधानसभा की सीटें कौन से क्षेत्र की हैं, तो प्रयागराज की हैं। प्रयागराज की बारह सीटें हैं। जस्ट डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि सबसे ज़्यादा विधानसभा की सीटें किस क्षेत्र की हैं, तो प्रयागराज की। सबसे कम देखिए तीन चार जिले हैं, चित्रकूट, हमीरपुर, ललितपुर, महोबा, श्रावस्ती। ये आपसे आपसे एक तरीके से ऑड वन आउट करके पूछ लेगा आपको सबसे कम कौन सी है, तो आप एक बार रीड कर लीजिएगा, चित्रकूट, हमीरपुर, ललितपुर, महोबा, श्रावस्ती। सबसे ज़्यादा प्रयागराज। चलिए नेक्स्ट आपको देखिए यहाँ से आपका असली मैटर स्टार्ट होता है। देखिए इसमें ये पूछेगा उत्तर प्रदेश विधानसभा का प्रथम अध्यक्ष कौन था, यानी आपकी विधानसभा होती है उसका अध्यक्ष चुना जाता है, तो उसका अध्यक्ष उत्तर प्रदेश का सबसे पहले कौन रहा है, तो ये ना क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, आपको पता होना चाहिए, याद होना चाहिए कि प्रथम अध्यक्ष विधानसभा का, उत्तर प्रदेश की विधानसभा का प्रथम अध्यक्ष राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन रहे हैं सबसे पहले, और आज़ादी के टाइम पर भी यही रहे थे। देखिए ये पूछ लिया जाता है, आज़ादी के टाइम पर भी पुरुषोत्तम दास टंडन जी थे, और जब उत्तर प्रदेश का निर्माण हुआ, मतलब कि जब उत्तर प्रदेश को उत्तर प्रदेश कहा जाने लगा, 1950 की बात है, 26 जनवरी की, तो आपका ये है, तब भी आपके पुरुषोत्तम दास टंडन जी थे। यानी कि जब यूना उत्तर प्रदेश का संयुक्त प्रांत यानी यूनाइटेड प्रोविंस कहा जाता था, तब भी यही थे, आज़ादी के टाइम पर ही पुरुषोत्तम दास जी थे। और जब उत्तर प्रदेश उसका नाम बदला गया, यानी आज का जो उत्तर प्रदेश है, उनके भी आपके राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन जी थे, ठीक है। इसी तरीके से विधान विधान परिषद का पूछ लिया जाता है, तो विधान परिषद का कौन था, डॉक्टर सर सीताराम, ठीक है। लेकिन ये ध्यान दीजिए, ये संयुक्त प्रांत के थे, यूपी के नहीं थे, ये संयुक्त प्रांत के थे। उत्तर प्रदेश का कौन था, यानी जब उत्तर प्रदेश का गठन हुआ, यानी जब मौजूदा उत्तर प्रदेश को उत्तर प्रदेश कहा जाने लगा संयुक्त प्रांत से, तो सबसे पहले बने श्री चंद्रभाल जी, ठीक है। देखिए दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, अगर वो पूछे यू उत्तर प्रदेश के सबसे पहले कौन से थे, तो आपको लिखना है चंद्रभाल जी, और अगर वो पूछे संयुक्त प्रांत के कौन थे, तो सर सीताराम। इसमें तो आपका पुरुषोत्तम दास टंडन ही है, चाहे वो नाम से पूछे, चाहे वो आज़ादी के टाइम का पूछे, या वो उत्तर प्रदेश का या फिर यूनाइटेड प्रोविंस का पूछे, यानी संयुक्त प्रांत का पूछे, ठीक है। चलिए, विधानसभा की सर्वाधिक तीन बार अध्यक्षता किन किन लोगों ने की है, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। आत्माराम गोविंद खैर और केसरीनाथ त्रिपाठी, आत्माराम गोविंद खैर और केसरीनाथ त्रिपाठी जी।
ठीक है, मौजूदा पता होना चाहिए आपका, मौजूदा है आपके कुंवर मानवेंद्र सिंह, प्रोटेम स्पीकर कुंवर मानवेंद्र सिंह। और उत्तर प्रदेश की विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? सतीश महाना। ठीक है, और आइए भी सभी देख लीजिएगा कि नेता सदन कौन है, यानी भाजपा के हैं तो दिनेश शर्मा, और विपक्ष में कौन है, यानी विरोधी दल के नेता कौन है विधान परिषद में, तो वो हैं आपके संजय लाठर सपा के। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। एक बार फिर से बताता हूँ कि देखिए, संयुक्त प्रांत के सर सीताराम, उत्तर प्रदेश के चंद्रपाल जी, प्रथम अध्यक्ष विधानसभा के पुरुषोत्तम दास टंडन जी हैं। सबसे ज़्यादा तीन बार अध्यक्ष कौन बना है? आत्माराम गोविंद खैर और केशरीनाथ त्रिपाठी जी। मौजूदा कौन है विधानसभा के अध्यक्ष सभापति? वो आपके कुंवर मानवेंद्र कुंवर मानवेंद्र सिंह हैं। और विधान परिषद में जो रूलिंग पार्टी है उनके नेता कौन है? वो है दिनेश शर्मा। और अपोजिशन के लीडर, अपोजिशन के विरोधी दल के हैं आपके संजय लाठर, और वर्तमान अध्यक्ष विधानसभा के सतीश महाना जी। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये देखिए, ये इनके विधान परिषद के टेन्योर दिया हुआ है कि कब से कब तक रहे थे। तो मौजूदा तो देखिए आप यही हैं, मौजूदा देखिए कुंवर मानवेंद्र सिंह है, इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस से अब तक। ठीक है, तो ये उनका टेन्योर दिया हुआ है, ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। नाम ज़रूर आपको पता होना चाहिए कि कौन से आ, समय में कौन से सभापति थे, कौन से अध्यक्ष थे विधानसभा विधान परिषद के, मैंने आपको सारे कंप्लीट बता दिए। इसके बाद आ जाते हैं गवर्नर यानी राज्यपाल। इसमें देखिए काफ़ी कंफ्यूज काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट होने वाला आपके सामने। देखिए, संयुक्त प्रांत यानी ये 1921 से अब तक की बात करेंगे, यानी 2022 तक। ठीक है, तो देखिए सब सबसे पहले ये याद रखना है आपको, इतना इम्पोर्टेंट नहीं है लेकिन हो सकता है वो संयुक्त प्रांत का पूछ ले कि संयुक्त प्रांत का सबसे पहले कौन से थे, तो सर हरकोर्ट स्पेंसर बटलर, यानी सर हरकोर्ट बटलर, ये याद रखिए बस आप। सर यानी जो इनका नाम सर तो देखिए लगाते ही थे, सबके सामने आपको सर दिखेगा, ठीक है, लेकिन आपको नाम याद करने के लिए हरकोर्ट बटलर, ठीक है। चलिए, पहला नाम तो आपको ये याद रखना है कि सर हरकोर्ट बटलर थे संयुक्त प्रांत के, यानी यूनाइटेड प्रोविंसेस के। और सबसे आखिरी कौन से थे? ये थे आपके सर फ्रांसिस वार्नर।
फ्रांसिस वार्नर। तो दो नाम आपको याद रखने हैं। देखिए ये आपसे ये भी पूछ लेगा कि आज़ादी के टाइम पर उत्तर प्रदेश का राज्यपाल कौन थे, तो फ्रांसिस वार्नर वाइली। और सबसे पहले कौन से थे आपके? हरकोर्ट बटलर। ठीक है, अब देखिए ये पूछ लिया जाता है कि आज़ादी के बाद उत्तर प्रदेश, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि आज़ादी के बाद उत्तर प्रदेश का गवर्नर कौन बने थे, वो है आपकी सरोजिनी नायडू। ये इंपॉर्टेंट इसलिए होता है क्योंकि ये पहली महिला थी, पहली गवर्नर महिला थी यूपी की, तो इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। एक तो ये कि आज़ादी के टाइम, यानी जब हम भारत आज़ाद हुआ तो उस टाइम पर यूपी की गवर्नर कौन बना, एक तो क्वेश्चन ये बन जाता है इसका। दूसरा सेम ये है कि पहली महिला गवर्नर कौन बनी, तो वो भी आपकी सरोजिनी नायडू थी। ठीक है, अब देखिए ये तो हो गया आपका जब इसका नाम संयुक्त प्रांत था। ठीक है, अब पूछ लेगा कि वो आपसे उत्तर प्रदेश का सबसे पहले कौन सा था, तो देखिए आपको दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। अगर वो ये पूछे कि पहली महिला कौन सी थी, वो आपको क्वेश्चन के अंडरस्टैंडिंग के ऊपर है कि देखिए वो ये दोनों नाम नायडू और एचपी मोदी एक साथ नहीं देगा, वो ये दो नाम तब देगा जब वो बात करेगा कि आज़ादी के टाइम पर या फिर आज़ादी के बाद, इस तरीके का कोई रेफरेंस देगा तो आपको क्वेश्चन को समझना है कि वो पूछना क्या चाह रहा है। वरना अगर वो उत्तर प्रदेश देगा तो आपके सामने सिंपल उत्तर प्रदेश का पूछेगा तो आपके सामने दोनों में से कोई सा एक गायब होगा। या फिर अगर उसने सरोजिनी नायडू दिया, इसका मतलब वो यही पूछ रहा है कि सबसे पहला कौन था यूपी का आज़ादी के टाइम का, और अगर उसने सरोजिनी नायडू नहीं दिया तो इसका मतलब वो प्रॉपर यूपी का पूछ रहा है 1950 के बाद। ये देखिए 26 जनवरी 1950 को एचपी मोदी साहब बने थे उत्तर प्रदेश के पहले गवर्नर। ठीक है, तो आपको इस तरीके से देखिए ये एक क्वेश्चन नहीं है, ऐसे बहुत से आएंगे, सीएम का होगा, गवर्नर का होगा, सभापति का होगा, इस तरीके से। तो आपको क्वेश्चन को खुद अंडरस्टैंड करना है कि वो पूछना क्या चाह रहा है, क्योंकि देखिए ये कंफ्यूजिंग पॉइंट होते हैं, जब आप पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में कंफ्यूजन है तो, और एग्जामिनर इसी चीज़ का फ़ायदा उठाता है, वो आपको इन्हीं चीज़ों में उलझा देगा कि पहला कौन था, आज़ादी के समय कौन था, यूपी का पहले कौन था, इस तरीके से। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको क्वेश्चन को अच्छी तरीके से समझना है कि वह पूछना क्या चाह रहा है। ठीक है, महिला, अगर उसने पूछा महिला कौन है उत्तर प्रदेश के, तो आपको सीधा आंख बंद करके सरोजनी नायडू लिखना है। अगर उन्होंने पूछा उत्तर प्रदेश का कौन था, तो वो ये दोनों एक साथ नहीं देगा, और अगर एक साथ उसने दिया तो देखिए आपको एचपी मोदी करना है। क्यों? क्योंकि देखिए उत्तर प्रदेश का पूछा है, अगर वो पूछता संयुक्त राष्ट्र का तो सरोजनी नायडू होती इसका आंसर। ठीक है, चलिए मैंने आपको हर चीज़ बता दी। आपको सिर्फ यही जानना है कि पहले कौन थे, बीच के आपके इतने कुछ खास नहीं है, क्योंकि देखिए इतने सारे नाम याद करने का कोई मतलब ही ना ही उसने अभी तक पूछे। अब देखिए इसमें आपको बीच का क्या पूछ सकता है, बीच का ये पूछ सकता है कि पहले मुस्लिम सभापति कौन थे, तो देखिए ये थे अकबर अली खान। ये अकबर अली खान जी थे चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर से चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौहत्तर तक ये गवर्नर रहे। ठीक है, तो यानी क्वेश्चन क्या पूछेगा, पहले मुस्लिम गवर्नर का नाम बताइए, तो अकबर अली खान। ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद आपसे फिर पूछेगा हाल ही में कौन है, तो हाल ही में आनंदी बेन पटेल। ठीक है, ये उनतीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस से लेकर अभी तक आपके आनंदीबेन पटेल ही हैं। ठीक है, चलिए इसके बाद हम बात करते हैं मुख्यमंत्री की। देखिए यहाँ भी आपको बहुत कंफ्यूज होने वाला, बहुत कंफ्यूजन क्रिएट होने वाला आपके दिमाग में, वो क्यों इतना नहीं है, मैं आपको बताऊंगा। देखिए सबसे पहले अगर वो पूछे, देखिए आपको इसमें सिर्फ एक नाम याद करना है, गोविंद वल्लभ पंत। आप वो क्वेश्चन कुछ भी पूछता रहे, अगर वो पूछे कि संयुक्त प्रांत का क्या था, तो आपके गोविंद वल्लभ पंत। ठीक है, <clears throat> उसके बाद आज़ादी के टाइम पे कौन था, तो आपके गोविंद वल्लभ पंत। अगर वो पूछे उत्तर प्रदेश का क्या था, तो भी आपके गोविंद वल्लभ पंत। क्यों? क्योंकि देखिए जो इनका कार्यकाल है वो एक अप्रैल 1946 से उन्नीस सौ चौवन तक था, यानी कि जब हम आज़ाद हुए तो भी गोविंद वल्लभ पंत जी थे। उसके बाद संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त प्रांत के गोविंद वल्लभ पंत थे आज़ादी के समय। जब संयुक्त प्रांत से उत्तर प्रदेश नाम दिया गया तब भी आपके गोविंद वल्लभ पंत जी थे। क्यों? क्योंकि देखिए छब्बीस जनवरी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास की बात है जब उत्तर प्रदेश नाम रखा गया, तो देखिए इनका कार्यकाल तो उन्नीस सौ चौवन तक चला है। ठीक है, चलिए इसके बाद पहली मुख्यमंत्री, महिला मुख्यमंत्री, तो सुचेता कृपलानी मैडम। ठीक है, चलिए आपको ये नाम याद रखना है। गोविंद वल्लभ पंत में आपको सारी कंडीशन मैंने बता दी। तो सुचेता कृपलानी, इनका आप टेन्योर जरूर याद कीजिएगा, दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ से लेकर उन्नीस सौ सड़सठ तक, ठीक है। ये आपको याद रखना ही रखना है, क्योंकि देखिए ये क्वेश्चन तो हर कोई पहचान लेता है और बार-बार रिपीट भी होते रहते हैं। ऐसा नहीं है रिपीट नहीं होते, क्योंकि देखिए अगर इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछेगा तो जो जो मैंने आपको जिस तरीके से समझाया है वो यहीं से पूछेगा। अगर वो घर से लड़के बैठा होगा और आपको बिल्कुल ये सोच के बैठा होगा मैं किसी को पास नहीं होने दूंगा, तो देखिए इनका टेन्योर पूछ लेगा, ठीक है। चलिए, तो अब मैं इसलिए बोल रहा हूँ आपसे कि आप एक बार टेन्योर याद कर लीजिएगा, पंत, गोविंद वल्लभ पंत, यानी सबका ही कर लीजिएगा। सबका मतलब जो जो मेन बताए हैं मैंने आपको कि सबसे पहला कौन था, आज़ादी के टाइम कौन था, ये सारी चीज़ें, ठीक है। आप एक बार नज़र मार लीजिएगा मोटी मोटी। चलिए, इसके बाद आपको जो इसमें याद रखना है, ये देखिए, आपको याद रखना है मायावती जी। क्यों याद रखनी है, देखिए एक, दो, तीन, चार, और यही इसका क्वेश्चन बन जाता है कि यूपी के सबसे ज़्यादा सीएम कौन बना, यानी सबसे ज़्यादा यूपी के बतौर सीएम शपथ सबसे ज़्यादा किसने ली या सबसे ज़्यादा बार किसने ली, तो मायावती जी ने सबसे ज़्यादा चार बार। कितनी बार? चार बार वो यूपी की सीएम बनी है। टेन्योर बीच में हालांकि बहुत कम कम रहा है इनका, देखिए महीनों में ही चला है शुरू के स्टार्टिंग में, तो फिर यहाँ पर थोड़ा एक सवा साल चला और उसके बाद इन्होंने जो कंप्लीट टेन्योर किया वो इन्होंने दो हज़ार सात से लेकर दो हज़ार बारह तक के बीच किया। तो देखिए आपको ये याद होना चाहिए, पता होना चाहिए कि सबसे ज़्यादा बार आपके मायावती जी बनी है, कितनी बार? चार बार, ठीक है। मौजूदा कौन है? मौजूदा आपके योगी आदित्यनाथ जी हैं। अब देखिए मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ और ये काफ़ी हाईलाइट रहा था, अगर आपने इलेक्शन के टाइम पे टीवी वगैरह देखा होगा, न्यूज़ वगैरह देखी होगी तो आपको पता होगा कि योगी आदित्यनाथ पहले, पहले नहीं मतलब दूसरे ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने सीएम के पद को लगातार दूसरी बार ग्रहण किया है। मतलब ये कि देखिए पहला इनका टेन्योर था दो हज़ार सत्रह से बाईस तक, 2017 से 22 तक। अब इनका मतलब मैंने ये, ये समझाना चाह रहा हूँ मैं आपको कि 2022 के बाद भी दोबारा जीत के, मतलब लगातार दूसरी बार जीत लेकर जो सीएम बने हैं वो आपके योगी जी हैं। और इससे पहले कौन था? इससे पहले मायावती जी थी। तो देखिए दोनों में कन्फ्यूज़न नहीं होना है आपको। अगर वो ये पूछे कि सबसे पहली बार वो ऐसा कौन सा, देखिए आपको वो पूछना है, वो ये तो देगा ही नहीं ऑप्शन में। देखिए क्यों, क्योंकि करंट में है, कोई समस्या वाली बात नहीं, बच्चे बच्चे को पता है, ठीक है। वो आपसे ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि यूपी के ऐसे सीएम का नाम बताइए जिसने लगातार दो बार जीत हासिल करके यूपी के सीएम की कुर्सी को संभाला, ठीक है। तो वो कौन सी है? वो है आपकी मायावती। आपकी नहीं मतलब संपूर्ण उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री रही थी आपकी मायावती थी, और दूसरे आपके योगी जी हैं। देखिए ये तो पूछेगा ही नहीं, क्योंकि देखिए ये तो सबको पता है कि पहले भी योगी जी थे, अब भी योगी जी है, तो इसमें वो नहीं पूछेगा। लेकिन इस चीज़ का रेफरेंस लेकर वो ये ज़रूर पूछ सकता है कि पहले ऐसा कौन सा नेता है जिसने लगातार दो बार जीत हासिल करके सीएम की कुर्सी को संभाला। तो मायावती जी हैं। देखिए ये रहा इनका टेन्योर, काफ़ी छोटा था, 95 से 95 तक और 97 से 97 तक, महीनों का ही इनका टेन्योर चला था, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं ये योगी जी बतौर, देखिए सीएम के सीक्वेंस में देखेंगे। अब आपको देखिए कोई क्या क्वेश्चन पे क्या ध्यान देना है, कई बार पूछा गया है। जो योगी जी हैं ये आपके 33वें सीएम हैं, ठीक है, लेकिन व्यक्ति के अनुसार ये 21वें हैं। अब नहीं समझे, देखिए ऐसे बताना चाह रहा हूँ कि आप ये समझिए कि 33 बार इलेक्शन हुए एक तरीके से, और 33वीं बार को जो इलेक्शन जीता है वो योगी जी ने जीता है। यानी कि योगी जी जो हैं वो 33वें मुख्यमंत्री हैं उत्तर प्रदेश के। अब देखिए क्योंकि कुछ मुख्यमंत्री ऐसे रहे हैं जिन्होंने 2 टेन्योर किए, 3 टेन्योर किए, 4 किए, तो उस हिसाब से तो देखिए डिवीज़न हो जाएगा ना। देखिए जैसे मायावती जी हैं, ये मुलायम जी हैं, मुलायम सिंह यादव हैं, इनका देखिए इन्होंने 3 बार अपना टेन्योर किया, यानी ये 20वें रहे थे, 20वें मुख्यमंत्री बने उत्तर प्रदेश के, 22वें बने और 29वें बने। यानी कि देखिए व्यक्ति तो एक ही रहा ना, टेन्योर इसने 3 किए। तो इसी तरीके से मायावती जी व्यक्ति के तौर पर तो एक है, लेकिन टेन्योर इन्होंने 4 किए। तो इसी तरीके से व्यक्ति के हिसाब से तो योगी जी 21वें हैं, लेकिन टेन्योर के हिसाब से अब 33 भी हो चुके हैं।
देखिए बत्तीस तो ये था इनका बाईस तक, लेकिन अब तैंतीसवें बाईस से इनका जो चलेगा वो सत्ताईस तक चलेगा। ठीक है, तो देखिए इस तरीके से वो क्वेश्चन पूछ लिएगा। यहाँ पर लिखा भी है कि व्यक्ति के अनुसार योगी आदित्यनाथ राज्य के इक्कीसवें मुख्यमंत्री हैं, लेकिन 25 मार्च को मुख्यमंत्री के पद पर अपने दूसरे कार्यकाल हेतु उन्होंने पुनः शपथ ग्रहण की। ठीक है, नेक्स्ट इसमें दे रखा है एक छोटा सा नोट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि 21 फरवरी से लेकर 23 फरवरी नाइनटीन के करीब करीब दो दिन के लिए दौरान राज्यपाल द्वारा जगदम्बिका पॉल को मुख्यमंत्री की शपथ दिलाई गई थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने इनकी नियुक्ति को अवैध घोषित किया था। ठीक है, तो देखिए ये क्वेश्चन है, कई बार पूछा है और पूछ भी लेगा कि ऐसा कौन से मुख्यमंत्री थे जिनका कार्यकाल या जिनके शपथ को सुप्रीम कोर्ट ने इलीगल या मैं कहूँ अवैध घोषित किया, तो जगदम्बिका पाल। ठीक है, चलिए ये आपको पता होने चाहिए। देखिए जितने पॉइंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो मैं आपको सारे बताते चल रहा हूँ। तो मेरी भी देखिए एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए, चाहे आप लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं या आप यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, यानी यूपी के जितने भी आप एग्ज़ाम हैं। देखिए मैं पीसीएस और आईएएस की बात नहीं करूँगा, ठीक है, क्योंकि देखिए अभी मैं इतना सक्षम नहीं हूँ कि मैं उनके लिए आप एक स्टडी मटेरियल तैयार कर दूँ। लेकिन आपके जो यूपी पुलिस का होता है, लेखपाल का होता है, उनके लिए जो मैं आपको डाटा दे रहा हूँ ये आपको सफिशेंट है, इससे बाहर कुछ भी नहीं जा सकता, बिल्कुल भी नहीं जा सकता, इस चीज़ का मैं आपसे दावा कर सकता हूँ। तो देखिए जब मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए देखिए कुछ पॉइंट्स हैं जो दिए हुए हैं। देखिए मुख्यमंत्री राज्य के प्रशासन संबंधी मंत्रिपरिषद, देखिए ये आपको पता है कि उसका वो सर्वोच्च होता है, यानी जितने भी होते हैं मंत्रिपरिषद का आपका हेड होता है। ठीक है, और मुख्यमंत्री की जो शपथ होती है या नियुक्ति कौन करता है, वो आपका गवर्नर यानी राज्यपाल करते हैं। और राज्यपाल ही मुख्यमंत्री के परामर्श से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है, यानी जिसके लिए जिन जिन नेताओं की लिस्ट मुख्यमंत्री राज्यपाल जी को देंगे यानी गवर्नर को देंगे, उनकी नियुक्ति ही गवर्नर करवाएंगे। ठीक है, मंत्रिपरिषद राज्य की विधानसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है, यानी यूपी का जो सीएम होगा वो जितने भी विधानसभा होंगे उनका सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगा। ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया कि प्रथम मुख्यमंत्री गोविंद वल्लभ पंत जी थे।
और देखिए नारायण दत्त तिवारी एक एकमात्र ऐसे नेता थे, या मैं कहूँ सीएम थे, जिन्होंने यूपी के सीएम की भी कुर्सी संभाली और विभाजन के बाद उत्तराखंड के यूपी उत्तराखंड के सीएम की भी कुर्सी संभाली। यानी कि जब 2000 से पहले की बात है कि यूपी और उत्तराखंड तो एक ही थे, तो उसी के चलते जब 2000 में उत्तराखंड और यानी उत्तरांचल और यूपी अलग हुए थे, अब तो नाम उसका उत्तराखंड है, तो उन्होंने यूपी के सीएम की भी कुर्सी संभाली थी और जब दोनों अलग अलग हो गए तो उन्हें उत्तर उत्तराखंड का भी सीएम बनाया गया। तो उनका नाम था नारायण दत्त तिवारी, ठीक है। और देखिए दूसरा है चौधरी चरण सिंह और विश्वनाथ प्रताप सिंह। आपको नाम पता होगा चौधरी चरण सिंह और विश्वनाथ प्रताप सिंह, जो कि यूपी के मुख्यमंत्री भी रहे और भारत के प्रधानमंत्री भी रहे, ठीक है। लेकिन देखिए इनके बारे में ये बात है कि चौधरी चरण सिंह, इनका कार्यकाल बहुत छोटा रहा। चौधरी चरण सिंह एक भी दिन पार्लियामेंट में नहीं गए, क्योंकि इनका दिनों में ही का पी वो रहे थे, पीएम रहे थे। इसके बाद इनकी सरकार गिर गई थी और चेंज हो गया था। यानी कि एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री जो संसद नहीं जा सके, तो चौधरी चरण सिंह, ठीक है। और यूपी में भी इनका कुछ खास राजनीतिक मामले में नहीं रहा, ना इतना अच्छा इनका कार्यकाल रहा। अच्छा मतलब टेन्योर की बात कर रहा हूँ, अच्छा बुरा देखिए मैं तो था नहीं उस टाइम पर, तो मैं कुछ कह नहीं सकता, कोई मैं राजनीतिक टिप्पणी नहीं करूँगा, मैं यहाँ पर टेन्योर की बात करूँगा। देखिए चौधरी चरण सिंह का जो कार्यकाल था वो फरवरी से अक्टूबर तक चला, ठीक है। चलिए तो मैं इस चीज़ की बात कर रहा हूँ कि महीनों में चला था। तो और चौधरी चरण सिंह और विश्वनाथ प्रताप सिंह दो ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो यूपी के सीएम और भारत के पीएम की भी इन्होंने कमान संभाली, एक साथ नहीं, मतलब सीएम यूपी के सीएम भी रहे हैं और भारत के वो भी रहे हैं। नीचे देखिए मोस्ट इम्पोर्टेंट लाइन लिखी हुई है यहाँ पर, जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, चौधरी चरण सिंह, राजीव गांधी, विश्वनाथ प्रताप सिंह, चंद्रशेखर, अटल बिहारी वाजपेयी उत्तर प्रदेश के ऐसे नेता हैं जो भारत के प्रधानमंत्री रहे हैं, यानी कि ये यूपी के नेता हैं। वो है कि यूपी के सीएम रहे हैं और पीएम भी रहे हैं, ये हैं यूपी से निकल कर गए हैं। जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, चौधरी चरण सिंह, राजीव गांधी, विश्वनाथ प्रताप सिंह, चंद्रशेखर, अटल बिहारी वाजपेयी। और जो मौजूदा प्रधानमंत्री मोदी जी हैं वो हैं तो गुजरात के, लेकिन जो उनका क्षेत्र है, विधानसभा क्षेत्र है, सॉरी संसदीय क्षेत्र है, वो बनारस है। यानी एक तरीके से उनको भी, उनका कनेक्शन भी यूपी से है, यूपी की काशी बनारस से है, ठीक है। चलिए इसके बाद आते हैं कि विधानसभा के अध्यक्ष, जिसके आप इलेक्शन लड़ते हो उसका एक अध्यक्ष होता है। देखिए वो किस तरीके से होता है। सबसे पहले तो मैंने स्टार्टिंग में बताया था पुरुषोत्तम दास टंडन जी हैं।
ठीक है, ये मैंने आपको, ये वही लिस्ट है जो मैंने आपको सबसे पहले बताई थी। यहाँ पर बस उन्होंने लिस्ट दी है। जैसे सबसे पहले उन्होंने विधान परिषद की लिस्ट दी हुई थी टेन्योर के साथ, यहाँ पर भी उन्होंने वही दी है। ठीक है, तो ये आप <clears throat> आप एक बार पढ़ लीजिएगा कि कौन कौन सी हैं। सबसे ज़्यादा बार देखिए मैंने आपको बताया था कि सबसे ज़्यादा बार आपके आत्माराम गोविंद खैर और केशरीनाथ त्रिपाठी जी बने थे। देखिए गिन लेते हैं, तीन तीन बार बने थे। गो आत्माराम जी का पहला, दूसरा और तीसरा टेन्योर ये रहा। इसके बाद जो तीसरी बार बने थे वो केशरीनाथ त्रिपाठी जी थे। इनका भी देख लेते हैं कब कब बने। देखिए पहला ये रहा, दूसरा ये रहा, तीसरा ये रहा। तो तीन तीन बार बने थे, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। और अब जो हैं वो आपके सतीश महाना जी हैं, ये आपको नाम पता होना चाहिए। और विधानसभा के हैं ये, विधानसभा के सतीश महाना जी, विधान परिषद के कुंवर मानवेंद्र, कुंवर मानवेंद्र सिंह। ठीक है, तो ये नाम आपको पता होना चाहिए। अब ये एग्ज़ाम के कुछ इम्पोर्टेंट नोट्स हैं, एक बार पढ़ लेते हैं। देखिए वैसे तो मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं कि मायावती ऐसी राजनेता हैं जिन्हें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पर चार बार अलग अलग कार्यकाल में सुशोभित किया गया, यानी चार बार सेलेक्ट होकर आई। ये मैंने आपको बताया। मौजूदा आपकी आनंदीबेन पटेल हैं। पहली मुख्यमंत्री देश में किसी भी राज्य की सुचेता कृपलानी थी। ये मैंने आपको बताया कि यूपी के सबसे पहले मुख्यमंत्री जो है सुचेता कृपलानी रही थी और देश में भी सबसे पहली मुख्यमंत्री रही किसी राज्य की। टेन्योर देख लीजिएगा। पहली राज्यपाल और भारत की प्रथम महिला राज्यपाल भी कौन रही थी? सरोजिनी नायडू। कार्यकाल देख लीजिएगा, पंद्रह अगस्त के बाद ही है, उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ उनचास तक। ये भी आपको बताया चौधरी प्रताप, चौधरी चरण सिंह और विश्वनाथ प्रताप सिंह मुख्यमंत्री रहने के साथ साथ भारत के प्रधानमंत्री भी रहे हैं। और जो दो दो बार मोहम्मद शफ़ी कुरैशी दो बार कार्यवाहक राज्यपाल रहे हैं, ये भी आपको मैंने बता दिया। ठीक है कि तीन बार, तीन बार को तो खैर इतना नहीं आएगा, लेकिन आप एक बार पूछ लेगा तीन तीन बार कौन रहे हैं, तो चंद्रभान गुप्त जी, नारायण दत्त तिवारी, मुलायम सिंह यादव तीन तीन बार रहे हैं। ठीक है, और सबसे ज़्यादा बार आपकी मायावती जी रही हैं। चलिए तो देखिए ये था आपका पूरा जो मैंने आपको आप बताया। देखिए मैंने आपसे एक बार छोटा सा रिवीजन बता कर देता हूँ आपका कि मैंने आपसे विधानसभा की बात की, विधानसभा और विधान परिषद के बारे में बताया, पहला और आखिरी कौन किस तरीके से थे। उसके बाद हमने गवर्नर की बात की, यानी राज्यपाल की बात की, फिर सीएम के बारे में जाना। देखिए कुछ दो चार पॉइंट है मैं आपको बता दूं। मैंने सीटें तो आपको बता ही दी थी कि कितनी होती है, टेन्योर कितना होता है लोकसभा का उसका, वो तो सब बता दिया था। लोकसभा की सीटें कितनी होती हैं, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि लोकसभा की जो सीटें हैं वो यूपी में अस्सी सीटें हैं, ठीक है। विधान परिषद की संख्या कितनी थी, हंड्रेड थी, और विधानसभा के संख्या वो आपकी चार सौ तीन थी। तो लोकसभा की कितनी सीटें आपकी, अस्सी सीटें लोकसभा की हैं। इसमें से एसटी के लिए कोई भी, यानी जो आपकी एस टी एट अस्सी सीटें हैं लोकसभा के लिए, उसमें आपकी एक भी सीट एसटी के लिए नहीं है। एसटी के लिए कोई सीट रिजर्व नहीं है। हाँ, आपकी एससी के लिए है, लोकसभा आपके एससी के लिए सत्रह सीटें हैं, ये आप ध्यान रखिएगा कि एससी की सत्रह हैं, एसटी की एक भी सीट नहीं है, ठीक है। लोकसभा कार्यकाल मैंने बताया पाँच साल का होता है, विधानसभा का भी पाँच का होता है और विधान परिषद का छः साल का होता है, ठीक है। चलिए देखिए आज मेरे पास <clears throat> इन आपको जो बताने का था विधान परिषद विधानसभा यही सब था, इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि देखिए जितने भी टोटल पॉइंट्स हैं मैंने आपको सारे बताए हैं, ठीक है। तो आज मैं आज <clears throat> आपका यहीं तक रखता हूँ। कल फिर एक नया टॉपिक, अगर दो चार टॉपिक हैं, देखिए मैं दो दो तीन टॉपिक अब एक साथ लेकर चल रहा हूँ। क्यों? क्योंकि देखिए अब ज़्यादा मटेरियल बचा नहीं है घटना चक्र में भी, क्योंकि देखिए जो मेन मेन बड़े बड़े चैप्टर थे हमने स्टार्टिंग में कंप्लीट किया, छोटे छोटे चैप्टर हैं वो हम दो दो तीन दिन करके एक जगह कंप्लीट कर रहे हैं। तो देखिए अब मिलते हैं अब कल नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आपका धन्यवाद। जाने से पहले मैं फिर रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद।